अब हम लोग कॉक्रोज के बारे में डिसकस करने जा रहा हैं ध्यान देना यह बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है दो कुस्चन तो आते ही आते हैं कॉक्रोज से बहुत नीट के परपस से बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है बहुत ध्यान से समझना में कॉक्रोज के ब इनके पास three pair three pair legs होते हैं कितने जोड़ी पैर होते हैं यह बात हमें आदनी चाहिए फिराल लोग पढ़ता है कोई भी कुछिछन पूछा जा सकता है इसका जो जीनास होता हो पैरी कि जो ती वह अमेरकाना होती यह सब्द आपको याद होना चाहिए अब मैंने नोट डालबिक पॉइंट लिखा नहीं कि नाम लिख दिया उसका रीजन क्या है कि आता नहीं पर फिर भी मैं आपको समझाना चाहिता हूं कैसे डिफरेंज कर सकते हो तेक है जैसे मैंने एक नाम लिआ वो कैसा होगा है डियकरणा है वो कैसा पीता ओर अमेरिकाना ऑलिके लाटेट मरिकाना को था है उनमने क्या अंतर है किस तरीके से किनल नोटे uh मझर तो अगर देखे आशरी पूछ या अमेरकाना औरम अच्छे कौन लंबा जोग रॉगा इसको मैं कौन रजल को वा कौन शोटा होगँ किसकी साइज। तो देखने अमेरिकन में उरने की चंपता हम्लों अच्छी हो ती जाते अगे आपके नहीं मरते क्योंकि उनकी एर्पोर्स बहुत मजबूत है तो अमेरकाना का मैंने खाए अमेरकान की क्या है एयरपोर्स उड़ने की चमता अच्छी है ऐसे ही अमेरकाना विलेटा में अगर हम लोग करें तो देखा जाए किसके पंक जादा अच्छे डवलप होंगे किसमें उड़ने की चमता जाद अच्छी होगी अमेरकाना में जाद तो इसका जो चमकदार होगा तो इसका जो अमेरिकन की जादा बहुत जादा या जादा नहीं बहुत जादा है संख्या में जादा होगी जबकि अमेरिकन में कम होगी एसे हम्लोग सोचेगे तो बहुत आसानी समय समयरिकन की क्या कूबफ हो भी jijther कि कौनसा है यह हमारे कोर्स में है तो इसके बारे में हम लोग डिसकस करेंगे इंपर्टेल को अगर आपने देखा होगा को क्या करता है आपने देखा होगा कोई खतरा दिले तो उड़ता काम धा जाद खाल फास्ट रर्निंग फास्ट रर्निंग हो जाए बन्दब क्या हो थे दुसा टर्म क्या उन्टार नॉक्टरनल क्या होता रात लिचब कैण सिंपल सी बात है कोउप्रोच कम एक और रात में थे हुआ तो आप आप साथ हो गये पितनी बात आपको समझ में आई कौक्रोज के वारे हम इसकेलेटन डिसकस करेंगे आपने जानते होगी कि फायला मार्थोपोड़ा की सक्सिज्ड का सबसे बड़ा कारण क्या है उनका एक्जो स्केलेटन होता है और जिसे बातर का का लास नहीं होता है तो उसली उनकी सैब्स करें यह जिसे बादा सब्से बाद से भौड़ा लगता है एक बात और है आपको मैंने एक बार बता aja है जो इंसेट को क्यों खाते है इंसें इसली नहीं खाते हैं के हैं क्यूंकि इंसेट की opposing क Kensington की बनी हो थी हौ का यूनिट होथा चाले निद यंजिना नाद बनी और ने सेल्म प्लूको सा मिमत gewoon स्थी ना मतलब नौकरोज। मतलब की कोप्रोच's कोप रॉच्छ होए हाई है जो इसकिन है वह काईटन की तिया है मैं काईटन की युए हैई, काईटन की होता है, नाख मदब ऐन एस्ट्रल गोशा sait जहां पे नाइटोरजन की कमी होती, यह भी question PMT में repeat होने घए त्छिपन ही, سलिए मैं चान या सब्वारIST हैं, और प् convention के पनके יותר कोप्रोज की अगर अगर हम लोग बॉड़ी की बात है कोप्रोज की जो ऊती है पोटी है वो सी पार्ट में इफाइट होती आ कि एक टो होता है एक दूसरा होता है थोरैक्स तीन पार्ट में वाइट होती है एक तो होता है head क्याश ही जो होता है head दूसरा होता है thorax thorax थो हिंदी मोज़ते हैं भक्ष और तीसरा होता है abdomen क्या होता है एबडामिद बोलते हैं क्या जो होता है मैंने कगा head, thorax और abdomen cockroach की जो body होती है कितने पार्ट में रभाई होती है यह तो जाने हैं व्यस्टारी थो क्या है टॉरेक्स और आपडोमन पॉंडब साथ होगे हैं तो हैं जो हुता है है अगर देखा जाए तो हैं में 6 सेग्मेंट होते हैं जब एम इरॉनिक प्रॉप्र टीन चुंद होते हैं धोरेक्स में 3 20 की आसपास जबकि बार में क्या हो थे चैनले हैं एक जो 6 वुझ होके जैसले हैं इसे हैड के जो 6 सेग्मेंट्स यह कर जाएगा यह तीन का थीन है ताव यह 11110 के तस वो जाता है लगभगो कितना सेग्मेंट्स होता है 14 तो अगर देखा सेग्मेंट्स कितने होते हैं इतने होते हैं इतने बात में कोई तिक्कत हो तो बोलो जली से नहीं ना देखो अच्छे से